नागौर में मंगलवार को राजस्थान नर्सेज असोसियेशन के जिलाध्यक्ष के लिए सुमवार को हुए मद्दान के बाद मदगर्ना हुई दोपहर को मुकेश रिवार जिलाध्यक्ष निर्वाचित हुए उन्होंने राजुराम को 266 मतों से हराया जीत की घोशना होते ही मुकेश रिवार को उनके समर्थकों ने गोध में उठा लिया तता फूलमालाओं से उनका स्वागत किया इसके बाद में मीडिया से बातचीत में नवनिर्वाचित अध्यक्ष मुकेश रिवार ने कहा कि वे नर्सेज कार्मिकों की हर समस्याओं के निराकरंग कराएंगे साथ ही उनकी हर समभब मदद करेंगे इस दोरान भारी संख्या में नर्सेज कर्मचारी भी उनके साथ थे जीत के बाद मुक्य निर्वाचन अधिकारी भावरलाल बारोरिया वा महावीर भाकल ने उन्हें जीत का प्रमान पत्र दिया राजस्थान नर्सेज असोसियेशन के जिलाध्यक्ष के लिए सोमवार को जिलेभर में मददान हुआ था प्रेस प्रवक्ता नर्सिंग ऑफिसर बदरिना रायन चंगानी ने बताया कि मदगन्ना तीन राउंड में हुई प्रथम राउंड में मुकेश रिवार 28 मतों से आगे मगर दूसरे राउंड में राजुराम इनानिया चार मतों से आगे रहे मगर तीसरे राउंड में मुकेश रिवार 242 मतों से आगे हो गए इस प्रकार मुकेश रिवार 266 मतों से विजही हुए इस दोरान जिले के सभी ब्लोक अध्यक्षों को भी निर्वाचित भोशित किया गया और उन्हें भी प्रमान पत्र प्रदान किये गए कि जो भी समस्त मांगे होगी और नागोर जिले की आन बान और सान को परदेश इस्तर पर कभी जुकने नहीं दूंगा मैं यह वादा दिलाता हूं आपके जो राजुराम जी इनानिया जो मेरे साथ चुनाव लड़े उनको भी मैं मेरा अध्यक्ष मानता हूं उनको भी बहुत बहुत मैं सुब गामना इन देता हूं उन्होंने बहुत अच्छी मेनत की हम दोनों एक ही हैं हम साती हैं हमारे अंदर कोई बेरदाव नहीं है जिन्दावाद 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 अन्यवाद